RKR STUDY CTET point YouTube channel के माध्यम से मैं आज आप सभी को इस Video में भारतीय शिक्षा आयोग 1964 से 66 के बीच जो आयोग बनी थी, इसी के बारे में बताने जा रहा हूँ। मैं राजन कुमार रोशन स्वागत करता हूँ आप सभी को अपने YouTube channel RKR STUDY CTET point पे। तो चलिए इस Video के अंतर्गत हम लोग किन चीज़ों को पढ़ेंगे उस पर एक नज़र डालते हैं। तो सबसे पहले हम लोग इस Video के अंतर्गत भारतीय शिक्षा आयोग क्या है इसको जानेंगे और इसके बाद इसके बाद जानेंगे कि भारतीय शिक्षा आयोग के लागू करने का क्या कारण था, वो कौन सी कारण आ गई जिसे भारतीय शिक्षा आयोग को फिर से बना करके उसका दूसरा रूप दे करके लागू करने की आवश्यकता पड़ी। साथ ही साथ हम लोग यह भी जानेंगे कि भारतीय शिक्षा आयोग का प्रतिवेदन क्या है और इस आयोग के क्या सुझाव हैं एवं क्या सिफारिशें की गई है इस आयोग के अंतर्गत। इन सारी बातों को हम लोग जानेंगे इस Video के अंतर्गत। तो लास्ट तक बने रहिएगा, आपको सारी चीज़ें बड़े ही आसान शब्दों में समझ में आ जाएगी। तो चलिए सबसे पहले हम लोग अगर बात करें भारतीय शिक्षा आयोग 1964 की, तो यह जो है 14 जुलाई सन 1964 को अपने प्रस्ताव में भारतीय सरकार ने भारतीय शिक्षा आयोग की नियुक्ति की थी। कब? आप हमेशा डेट को याद रखिएगा कि 14 जुलाई 1964 में इस आयोग की प्रस्ताव को भारतीय सरकार ने स्वीकार की थी और इस आयोग के अध्यक्ष जो थे वे प्रसिद्ध शिक्षाविद प्रोफेसर डी एस कोठारी थे। इस आयोग जो बनी थी, इस कमेटी बनी थी और इसका जो अध्यक्ष थे वो थे डी एस कोठारी। और इस आयोग का जो है उन्नीस सॉरी चौदह जुलाई उन्नीस सौ चौंसठ में भारत सरकार ने अपने प्रस्ताव में स्वीकृति की, की थी इसको। और डी एस कोठारी के नाम से ही इस आयोग को एक और नाम से जाना जाता है, वह है कोठारी कमीशन या कोठारी आयोग। इसका दो तीन नाम है, कोठारी कमीशन भी हो गया, कोठारी आयोग है, भारतीय शिक्षा आयोग भी है और इसे राष्ट्रीय शिक्षा आयोग भी कहा जाता है। तो इन सारे नामों से इस आयोग को जाना जाता है, इसलिए आप सारे नाम को याद रखेंगे। चलिए आगे जो इस आयोग में बताई गई है कि इस शिक्षा आयोग का गठन भारत सरकार के पारित प्रस्ताव दिनांक 14 जुलाई 1964 के आदेशानुसार किया गया। डॉक्टर डी एस कोठारी की अध्यक्षता में गठित इस आयोग का कार्यकाल इससे पहले गठित सभी कमीशन से कहीं ज़्यादा लंबा था। यानी यह जो हमारा कमीशन बना, आयोग बना, भारतीय शिक्षा आयोग, इसका जो तारीख है वो है 14 जुलाई 1964 और इसके जो अध्यक्ष थे वे थे professor D S Kothari, sorry doctor D S Kothari. और इस आयोग का जो बनने का समय था, बाकी के जितने भी शिक्षा आयोग बने हैं उससे इसका कार्यकाल सबसे अधिक था, यानी सबसे लंबे दिनों तक इसी आयोग का कार्यकाल रहा है। किस आयोग का? तो भारतीय शिक्षा आयोग का, राष्ट्रीय शिक्षा आयोग 1964 का, या फिर इसे कोठारी आयोग भी कहते हैं। तीनों एक ही चीज़ का नाम है। डॉक्टर कोठारी के अतिरिक्त इस आयोग में 16 सदस्य थे। ये जो हमारा भारतीय शिक्षा आयोग 1964 बना है, इसमें कोठारी के अलावा भी 16 सदस्य थे, जिनमें से 11 भारतीय थे और 5 विदेशी लोग भी इस आयोग के सभा में सम्मिलित थे। इस आयोग के सचिव पद पर भारत के श्री जे पी नायर सलाहकार शिक्षा मंत्री को सौंपा गया था। सचिव कौन थे इस आयोग का? तो भारत के जे पी नायर थे। और अध्यक्ष कौन थे? तो डी एस कोठारी थे। इन दोनों नाम को आप हमेशा याद रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है दोनों चीज़। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। दो अक्टूबर को प्रारंभ हुए इस आयोग में लगभग डेढ़ साल के दौरान 20 जून 1966 को अपनी रिपोर्ट सरकार के सामने प्रस्तुत की थी। यह जो सभा, यह जो कमेटी है, इसका प्रारंभ हुआ था दो अक्टूबर को ही और लगभग डेढ़ साल के बाद 20 जून 1966 को अपनी रिपोर्ट सरकार के सामने प्रस्तुत की थी इस आयोग ने। भारतीय शिक्षा आयोग के लागू करने का क्या-क्या कारण थे, चलिए उस पर एक नज़र डालते हैं। तो प्रमुख कारण जो है भारतीय शिक्षा आयोग के लागू करने का वो कुछ इस प्रकार से है, जिसमें से सबसे पहला कारण है, देखिए उसको एक एक करके हम लोग पढ़ेंगे, पहले जान लेते हैं कि क्या हुआ था जिसके कारण भारतीय शिक्षा आयोग को लागू करना पड़ा। तो स्वतंत्रता मिलने के पश्चात भारत सरकार ने देश की परंपराओं एवं मान्यताओं के अनुरूप आधुनिक समाज की आवश्यकता तथा आकांक्षाओं को मद्देनजर रखते हुए राष्ट्रीय शिक्षा प्रणाली विकास करने का प्रयत्न किया। इसके लिए उन्होंने अनेकों कदम उठाए, लेकिन शिक्षा प्रणाली का विकास समय की आवश्यकता अनुसार नहीं हो सका। यानी हमारा जब भारत स्वतंत्र हुआ था तो उस समय हमारे सभी राज्य व्यवस्था जो है एकदम से जीरो पर गए थे, यानी सबको फिर से नया नई शुरुआत देनी थी। तो उस समय हमारे समाज की जो शिक्षाविद थे वे चाहते थे कि समाज की आवश्यकता और उसकी आकांक्षाओं को मद्देनजर रखते हुए एक ऐसी राष्ट्रीय शिक्षा प्रणाली का निर्माण किया जाए, विकास किया जाए, जिससे क्या है कि लोगों को उसकी आवश्यकता की पूर्ति हो जाए, उसकी जो आकांक्षा है उसे की भी पूर्ति, पूर्ति हो जाए, उसे भी वो आसानी से प्राप्त कर सके। तो इसके लिए उन्होंने अनेकों कदम उठाए, लेकिन सभी प्रकार के शिक्षा आयोग फ्लॉप हो गए। तब जाकर के उन्होंने बनाए भारतीय शिक्षा आयोग उन्नीस सौ चौंसठ से छियासठ, इसका नाम है भारतीय शिक्षा आयोग का कोठारी आयोग, ठीक है। तो इसको बनाए, तो इसको किस उद्देश्य की पूर्ति के लिए बनाए, तो चलिए उसको देखते हैं। इसकी जो उद्देश्य की पूर्ति थी उसमें सबसे पहला आता है कि शासन एवं जीवन के तरीकों के रूप में धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्र की स्थापना करना। दूसरा जो उद्देश्य था वो था कि जनता की निर्धनता का अंत करना, यानी हमारा जो गरीबी उस समय की सबसे बड़ी समस्या हुआ करती थी और कहीं ना कहीं आज भी गरीबी भारत की समस्या है, तो इसकी दूर करना, इस उद्देश्य को मद्देनजर रखते हुए भारतीय शिक्षा आयोग का गठन किया गया था। साथ ही साथ सभी लोगों के लिए रहन सहन का उचित स्तर बनाना और कृषि का आधुनिकीकरण करने एवं उद्योगों का तीव्र विकास कराना इस आयोग के निर्माण करने का मूल उद्देश्य थे। और आधुनिक विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी का प्रयोग तथा पारंपरिक आध्यात्मिक शिक्षाओं से जोड़ने का इसका प्रयोग करना इस आयोग के लागू करने का मूल उद्देश्य थे। भारतीय शिक्षा आयोग का क्या प्रतिवेदन है, इस पर एक नज़र डालते हैं। चलिए देखते हैं कि भारतीय शिक्षा आयोग उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ का प्रतिवेदन क्या है? तो देखिए कि कोठारी आयोग ने, इसे कोठारी आयोग के नाम से भी जानते हैं, कोठारी आयोग ने अपने व्याप्त क्षेत्र को तेरह दलों में विभक्त किया। कितने दलों में? तो तेरह दलों में। और इसके लिए उन्होंने एक साथ कार्य समिति का निर्माण किया और इस आयोग ने 21 माह तक निरंतर भारतीय शिक्षा के विभिन्न भागों का अध्ययन किया और तब जाकर के वह निष्कर्ष पर पहुँचा और आयोग ने 29 जून 1966 को अपनी रिपोर्ट को उस समय के तत्कालीन शिक्षा मंत्री थे, वे थे एम सी छागला, उनके सामने प्रस्तुत की और इस प्रतिवेदन को शिक्षा एवं राष्ट्रीय लक्ष्य कहा गया। उस समय के कौन थे शिक्षा मंत्री? तो वे थे एम सी छागला, इन्हें भी आप याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे अब हम लोग बात करते हैं कि भारतीय शिक्षा आयोग 1964-66 के सुझाव एवं सिफारिशें कौन-कौन सी है, इसमें किस प्रकार की बदलाव लाने के लिए बातें को कही गई है। चलिए एक एक पॉइंट को, इन सारी बातों को हम लोग देखते हैं। कोठारी आयोग यानी भारतीय शिक्षा आयोग दोनों एक ही है, में कई प्रकार की सिफारिशें की गई है जिससे हमारा प्रारंभिक शिक्षा प्रणाली है वह और भी उत्कृष्ट हो सके। तो चलिए देखते हैं कि कोठारी आयोग के प्रमुख सुझाव एवं सिफारिशें कौन-कौन से हैं। सबसे पहला आता है कि शिक्षा तथा राष्ट्रीय लक्ष्य। इसके अंतर्गत क्या बताया गया है? तो शिक्षा तथा राष्ट्रीय लक्ष्य के संबंध में कोठारी आयोग ने कहा है कि शिक्षा को लोगों के जीवन आवश्यकताओं एवं आकांक्षाओं के अनुरूप होनी चाहिए, जिससे उनका आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक विकास करके राष्ट्रीय लक्ष्यों को प्राप्त किया जा सकता है। इस उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए आयोग ने निम्नलिखित सुझाव दिए हैं। देखिए, शिक्षा तथा राष्ट्रीय लक्ष्य में आयोग ने इस बात पर ज़्यादा फोकस किया है कि शिक्षा का जो है जीवन आवश्यकताओं एवं आकांक्षाओं के अनुरूप होनी चाहिए। जो भी हम बालक को शिक्षा दे रहे हैं तो उसके जीवन की जो आवश्यकताएँ हैं एवं उसकी जो आकांक्षाएँ हैं उसके अनुरूप होनी चाहिए, जिससे वो शिक्षा को प्राप्त करके वो इन दोनों चीज़ों को प्राप्त कर सके। जिससे क्या होगा कि बालक का आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक सभी पक्षों का विकास हो जाएगा और जब इन सारे पक्षों का विकास हो जाएगा तो राष्ट्रीय लक्ष्यों को प्राप्त किया जा सकता है। इसके लिए भारतीय शिक्षा आयोग क्या-क्या सुझाव दिए हैं उसको चलिए देखते हैं। सबसे पहले कहते हैं कि शिक्षक द्वारा उत्पाद में वृद्धि, वही सामाजिक और राष्ट्रीय एकता का विकास कराना और आधुनिकीकरण की प्रक्रिया में तीव्रता लाना, प्रजातंत्र को सुदृढ़ता देना और सामाजिक, नैतिक तथा आध्यात्मिक मान्यताओं का विकास एवं चरित्र का निर्माण कराना। इन सारे बातों पर उन्होंने बल दिया है हमारा राष्ट्रीय, हमारा भारतीय शिक्षा आयोग ने, राष्ट्रीय शिक्षा आयोग ने, ठीक है। चलिए दूसरा जो यहाँ पर बताया है वो है कि शिक्षा का संरचना एवं स्तर। हमारा शिक्षा का क्या संरचना होनी चाहिए, तो शिक्षा की संरचना पर उन्होंने एक प्रकार का फॉर्मूला दिया है, वह है हमारा Three plus two plus three. जैसे अभी राष्ट्रीय शिक्षा नीति आ गई, भारतीय शिक्षा नीति आ गई है 2020, तो इसमें ये फार्मूला बदल गया है। इसका वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, आप वहाँ से देख लीजिएगा, ये चैनल पे आपको मिल जाएगी। नई शिक्षा नीति के नाम से भी उसको जानते हैं, भारतीय शिक्षा नीति 2020 को। तो वहाँ पर कुछ अलग है संरचना, लेकिन कोठारी आयोग के समय में, भारतीय शिक्षा आयोग 1964 के समय में ये थी संरचना three plus two plus three. इसमें क्या था कि देखिए इस संरचना के बारे में क्या बताया गया है, इसको देखिए। कह रहा है कि इस संरचना के तहत जो हमारा सामान्य शिक्षा की अवधि है उसे दो दस वर्षों की रखी जाए और प्रारंभिक शिक्षा प्रारंभ होने से पहले तीन वर्षों तक पूर्व विद्यालय और पूर्व प्राथमिक शिक्षा का प्रबंध किया जाए। और कहा गया है इसमें कि प्राथमिक शिक्षा की अवधि जो है सात से लेकर के आठ वर्ष की रखी जाए तथा इसे दो भागों में भी बांटा जाए, पहला चार से लेकर के पाँच वर्षों तक तथा दूसरा जो निम्न प्राथमिक स्तर है और दूसरा जो तीन वर्षों का जो उच्च प्राथमिक स्तर है उसको भी भा, अलग भागों में बांटा जाए और इन दोनों का जो अवधि है उसका निम्न प्राथमिक स्तर का जो अवधि है उसे रखा जाए तीन से दो वर्ष और निम्न प्राथमिक स्तर पर सामान्य माध्यमिक शिक्षा के साथ साथ व्यावसायिक शिक्षा का भी आयोजन किया जाए। ठीक है, और दसवीं कक्षा एवं विशिष्ट कार्यक्रमों की व्यवस्था समाप्त की, दसवीं कक्षा के बाद जो है विशिष्ट कार्यक्रमों की व्यवस्था को समाप्त की जाए और माध्यमिक विद्यालय में हाई स्कूल एवं हायर सेकेंडरी स्कूल को सम्मानित भी किया जाए। ये सारी बातें रखी गई है संरचना के अंतर्गत। चलिए आगे बताया गया इसमें शिक्षक की स्थिति के बारे में। चूँकि शिक्षक ज्ञान दाता हैं, अगर शिक्षक की स्थिति अच्छी नहीं रहेगी तो वो ज्ञान को अच्छे ढंग से नहीं दे पाएंगे, इसलिए इसमें बताया गया है, आयोग ने कहा है कि शिक्षण व्यवस्था में प्रतिभाशाली व्यक्तियों को आकर्षित करने के लिए शिक्षकों की आर्थिक, सामाजिक एवं व्यावसायिक स्थिति को उन्नत करना आवश्यक है। और इसके संदर्भ में आयोग ने कुछ सुझाव दिए हैं जो निम्नलिखित है। कहते हैं कि भारत सरकार द्वारा शिक्षक का न्यूनतम वेतन निर्धारित किया जाए और सरकारी एवं गैर सरकारी सभी विद्यालय में एक समान वेतन लागू किया जाए। कह रहा है आयोग कि भारतीय सरकार जो है शिक्षा का एक न्यूनतम वेतन आयोग की निर्माण वेतन का निर्धारण किया जाए और जो भी सरकारी विद्यालय हो या फिर प्राइवेट विद्यालय हो, दोनों में जो शिक्षक है उसका वेतन जो है वो समान लागू किया जाए, समान क्रम में लागू किया जाए। ठीक है, प्रत्येक संस्था में शिक्षक को कार्य संपादन संबंधी न्यूनतम सुविधाएं प्रदान की जाए। देखिए, कार्य संपादन संबंधी न्यूनतम सुविधा कहने का मतलब हुआ कि शिक्षक जब बच्चे को पढ़ाते हैं तो कुछ सामग्री की आवश्यकता होती है जिसे शिक्षण सहायक सामग्री कहते हैं, तो उसकी सुविधा प्रदान की जाए। आयोग ने इस पर भी जोर दिया है। साथ ही साथ सभी शिक्षक को व्यावसायिक उन्नति के लिए उपयुक्त सुविधाएं प्रदान की जाए और व्यक्तिगत विद्यालय में शिक्षकों की सेवा दशाएं सरकारी विद्यालय के शिक्षकों की सेवा दशाएं के समान ही लागू किया जाए। आयोग इस बात पर जोर देती है कि जिस तरह से एक सरकारी शिक्षक की फैसिलिटीज़ दी जाती है उसी तरह से गैर सरकारी विद्यालय के जो शिक्षक होते हैं उनको भी उसी तरह की सुविधा व्यवस्था दी जानी चाहिए। ठीक है, आगे उन्होंने चर्चा की है शिक्षक की दशा पर, तो शिक्षक के लिए सरकारी गृह योजना को प्रोत्साहन दिया जाए और शिक्षकों पर चुनाव में भाग लेने की किसी प्रकार का प्रबंध न लगाया जाए। चूँकि शिक्षक भी एक भारत के नागरिक हैं और सभी नागरिक को मतदान करने का अधिकार है, इसलिए शिक्षक को भी चुनाव में भाग लेने से किसी भी प्रकार से रोका ना जाए, उसे प्रतिबंधित ना किया जाए। इस बात पर आयोग ने खासा बल दिया है। चलिए आगे जो बताया है उन्होंने शिक्षक शिक्षा, शिक्षक शिक्षा के संदर्भ में भी आयोग ने चर्चा की है। इसके संदर्भ में आयोग ने शिक्षक प्रशिक्षण व्यवसाय को समुन्नत करने के लिए कुछ सुझाव दिए हैं जो निम्नलिखित है। चलिए एक एक करके देखते हैं कि शिक्षा को एक विषय के रूप में स्नातक एवं स्नातकोत्तर पाठ्यक्रम में पढ़ाया जाए। प्रत्येक शिक्षक सॉरी प्रत्येक प्रशिक्षण संस्था में प्रचार सेवा विभाग की स्थापना की जाए। वहीं प्रशिक्षण विद्यालय में पाठ्यक्रम एवं विशेष सामग्री को संशोधित किया जाए। और उन्होंने बताया है इस संदर्भ में कि प्रशिक्षण कॉलेज के शिक्षक के पास दो प्रकार की डिग्री होनी चाहिए। एक तो उसका जो है ग्रेजुएशन यानी स्नातकोत्तर की, और दूसरा है शिक्षा की शिक्षा की उपाधि की, जो उन्होंने शिक्षा की ट्रेनिंग की है, टीचर की जो ट्रेनिंग ली है, उसकी उपाधि भी होना अनिवार्य है। और प्रशिक्षित शिक्षकों के लिए ग्रीष्मकालीन संस्था की व्यवस्था की जाए, जिसमें शिक्षक को ग्रीष्मकालीन जो छुट्टी मिलती है उसमें अलग से क्लास लगा के उसे प्रशिक्षित किया जाएगा। और प्रत्येक विद्यालय एवं कॉलेज में नए शिक्षक के लिए नियमित रूप से अनुस्थापना पाठ्यक्रमों की व्यवस्था भी किया जाए। आगे है शैक्षिक अवसर की समानता। शैक्षिक अवसर की समानता के बारे में, शैक्षिक अवसर की समानता के लिए आयोग ने निम्नलिखित सुझाव दिए हैं, जिसमें से सबसे पहला सुझाव है कि निम्न प्राथमिक शिक्षा को भी निःशुल्क बनाने के लिए प्रयत्न किया जाए और प्राथमिक स्तर पर बालकों को पाठ्य पुस्तकें एवं लेखन सामग्री बिना शुल्क के वितरण की जाए, यानी बच्चे के पठन पाठन से जुड़े जो भी सामग्री है उसे बिना शुल्क के निःशुल्क वितरण किया जाए। और माध्यमिक स्कूलों एवं कॉलेजों में पुस्तकों घरों की व्यवस्था की जाए। पुस्तकों घरों कहने का मतलब पुस्तकालय की व्यवस्था की जाए और इस पुस्तकालय में विद्यार्थी के लिए पाठ्य पुस्तक को पर्याप्त मात्रा में मंगाकर व्यवस्था भी की जाए, जिससे जो गरीब बच्चे हैं जो पुस्तक खरीदने में असक्षम है वो विद्यालय से अपने पुस्तकालय से पुस्तक को लेकर के पढ़ सके और अपने जीवन की जो लक्ष्य है उसको प्राप्त कर सके। इसके लिए आयोग ने पुस्तकालय पर भी जोर दिया है। शिक्षा के सभी सॉरी शिक्षा के सभी स्तरों पर प्रतिभावान गरीब विद्यार्थी के लिए छात्रवृत्तियों की व्यवस्था की जाए। जो विद्यार्थी प्रतिभावान है, गरीब है, उसके लिए छात्रवृत्ति का भी आयोजन व्यवस्था की जाए, ऐसा आयोग का मानना है। विद्यालय शिक्षा का स्तर, इसमें कहा गया है कि प्रत्येक जिला में पूर्व माध्यमिक शिक्षा के विकास के लिए केंद्र स्थापित किया जाए और व्यक्तिगत संस्थाओं को भी इस शिक्षा में सहयोग के लिए प्रोत्साहित किया जाए, यानी जो हमारा प्राइवेट स्कूल है उसे भी इस शिक्षा में सहयोग के लिए प्रोत्साहित किया जाए और पूर्व प्राथमिक विद्यालय के पाठ्यक्रमों को पर्याप्त मनोरंजक एवं लचीला बनाया जाए और साथ ही साथ माध्यमिक शिक्षा को व्यवस्था से जुड़ी बनाया जाए तथा कम से कम 50 प्रतिशत विद्यार्थी को व्यवसाय की ओर प्रेरित किया जाए।
जो हमारा विद्यार्थी हैं उसके कम से कम 50 परसेंट है उसको व्यवसाय की ओर प्रेरित किया जाना चाहिए। आयोग का ऐसा मानना है, अपने विचार दिए हैं, अपने सिफारिश को दिया है, सुझाव को दिया है। माध्यमिक शिक्षा के अवसर की समानता पर बल दिया जाए और बालिकाओं, अछूतों, जनजातियों में माध्यमिक शिक्षा का विस्तार करने के लिए विशेष कार्यक्रमों का भी आयोजन किया जाए। चूँकि आज़ादी के समय के बाद जो है हमारा, हमारे यहाँ छुआछूत की भावना बहुत ज़्यादा देखी जा रही थी और यह सिर्फ जो है घरों तक नहीं सीमित थी, इसमें बहुत से अनेक अनेक प्रकार से छुआछूत की छुआछूत की भावना देखी जाती थी, जिसमें बालिकाओं को पढ़ाई से दूर रखा जाता था, अछूतों को पढ़ाई से दूर रखा जाता था और जनजातियों के लोग आते थे उसे भी पढ़ाई से अछूत रखा जाता था। लेकिन इस आयोग ने इन तीनों को भी माध्यमिक शिक्षा का विस्तार करने के लिए विशेष कार्यक्रम आयोजन करने के लिए बल दिया है, जिससे बालिका भी शिक्षित हो सके, अछूत भी शिक्षित हो सके और जनजाति जनजाति के लोग भी शिक्षित हो सके। ठीक है, चलिए, माध्यमिक शिक्षा आयोग ने के अनुसार विद्यालय का पाठ्यक्रम कैसा होना चाहिए? तो देखिए, सॉरी, माध्यमिक शिक्षा आयोग नहीं, भारतीय शिक्षा आयोग के अनुसार तो आयोग ने विभिन्न स्तरों पर पाठ्यक्रमों की रूपरेखा एवं रूपरेखा को जो है निम्नलिखित रूप से प्रस्तुत किया है, जिसमें से सबसे पहला है हमारा निम्न प्राथमिक शिक्षा। इसमें मातृभाषा, क्षेत्रीय भाषा में से कोई एक भाषा और गणित, पर्यावरण अध्ययन, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, कार्यानुभव एवं स्वास्थ्य प्रशिक्षण आदि को सम्मिलित किया है। वहीं हम अगर बात करें उच्चतर उच्चतर प्राथमिक शिक्षा में, तो इसमें दो प्रकार की भाषा सम्मिलित किया गया है, जिसमें मातृभाषा हो गया हमारा, दूसरा है प्रादेशिक भाषा। मातृभाषा या फिर प्रादेशिक भाषा में से कोई एक भाषा और हिंदी या अंग्रेजी में से कोई एक भाषा, वही गणित, विज्ञान, सामाजिक अध्ययन, इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र, कला, कार्यानुभव, समाज सेवा, शारीरिक शिक्षा, नैतिक एवं आध्यात्मिक मूल्यों की शिक्षा इत्यादि को सम्मिलित किया गया है। निम्न प्राथमिक निम्न माध्यमिक शिक्षा में तीन भाषाएं को सम्मिलित किया गया है, जिसमें से मातृभाषा, प्रादेशिक भाषा, अंग्रेजी और हिंदी में से कोई एक भाषा, गणित, विज्ञान, इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र, कला, कार्यानुभव, समाज सेवा, शारीरिक शिक्षा, नैतिक एवं आध्यात्मिक शिक्षा को सम्मिलित किया गया है। वहीं हम अगर बात करें उच्चतर माध्यमिक शिक्षा में, तो इसमें कोई भी दो एवं तीन वैकल्पिक विषय सम्मिलित, कोई भी दो भाषा एवं तीन वैकल्पिक विषय को बच्चे सेलेक्ट कर सकते हैं, जिसमें से हमारा इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र, तर्कशास्त्र, मनोविज्ञान, समाजशास्त्र, जीव विज्ञान, कार्यानुभव, समाज सेवा, कला, शिल्प, नैतिकता तथा आध्यात्मिक मूल्यों की शिक्षा इत्यादि को सम्मिलित कर सकते हैं। किसी भी तीन वैकल्पिक विषय और दो भाषा को सम्मिलित कर सकते हैं, यानी टोटल इसमें पांच विषय हो गए। ठीक है, चलिए आगे आती है विद्यालय प्रशासन का निरीक्षण। विद्यालय प्रशासन का निरीक्षण के संदर्भ में हमारा भारतीय शिक्षा आयोग 1964 ने किन किन बातों को कही है, चलिए उसे देखते हैं। यदि कोई विद्यालय सही ढंग से संचालित नहीं किया जा रहा है तो राज्य सरकार को उसका संचालन अपने हाथ में ले लेनी चाहिए और फौरन ही ले लेनी चाहिए। ठीक है, व्यक्तिगत विद्यालयों की प्रबंध समितियों में शिक्षा विभाग के प्रतिनिधियों के को सम्मानित किया जाना चाहिए और इसके संदर्भ में प्रशासन एवं निरीक्षण दोनों को अलग किया जाए। इसमें प्रशासन कार्य जिला विद्यालय परिषद एवं निरीक्षण कार्य जिला विद्यालय अधिकारी को सौंपा जाए, जिससे यह दोनों परस्पर सहयोग करेंगे और हमारा विद्यालय का विकास उचित ढंग से हो पाएगा। प्रत्येक राज्य में राज्य विद्या विद्यालय शिक्षा परिषद की स्थापना की जाए। और इसके आगे उन्होंने बताया है शिक्षक शिक्षण विधियाँ एवं निर्देशन एवं मूल्यांकन के संदर्भ में। तो देखिए, इसके संदर्भ में आयोग ने कुछ सिफारिशें की है जो निम्नलिखित है कि विद्यालय में प्रयुक्त होने वाले शिक्षण विधियों और को और अधिक लचीला एवं गत्यात्मक बनाया जाए। लचीला बनाने जाने का मतलब हुआ कि जिससे बच्चे को क्या है कि कहीं पर भी कोई परेशानी आए तो तुरंत वो पूछ सके और उस विधि का शिक्षक बदलाव करके अगर समझ में ना आता हो तो अगले विधि का भी उपयोग कर सकते हैं बच्चे को पढ़ाने में। शिक्षा में गतिशीलता लाने के लिए शिक्षकों में सृजनात्मक गुणों का विकास किया जाए। पाठ्य पुस्तकों के लेखक एवं उनके निर्माण में राष्ट्र के प्रतिभाशाली शिक्षक को प्रोत्साहित किया जाए। साथ ही साथ प्रत्येक राज्य में पाठ्यक्रम निर्माण समिति का आयोजन किया जाए और मार्ग निर्देशन की प्रक्रिया का प्रारंभ माध्यमिक सॉरी प्राथमिक कक्षा के बालकों से ही किया जाए और प्राथमिक शिक्षकों को निर्देशन कार्यक्रम संचालन के लिए प्रशिक्षित किया जाए। आगे उन्होंने बताया है कि माध्यमिक विद्यालय के लिए एक सलाहकार की नियुक्ति की जाए और जिला स्तर पर निर्देशन ब्यूरो की स्थापना की जाए और प्राथमिक स्तर पर मूल्यांकन द्वारा मूलभूत कुशलताओं में विद्यार्थी की उपलब्धि को सुधारा जाए। साथ ही साथ उच्चतर प्राथमिक स्तर पर विद्यालय विद्यार्थियों की उपलब्धि की जाँच के लिए मौलिक एवं निदानात्मक परीक्षाओं का भी प्रयोग किया जाए और बाहरी परीक्षाएँ वस्तुनिष्ठ प्रश्न के माध्यम से हो और आंतरिक परीक्षा व्यापक स्तर पर आयोजित किया जाए। इन सारे बातों का आयोग ने चर्चा की है। निर्देशों, निर्देशन का माध्यम कैसा होना चाहिए? तो काठ, तो कोठारी आयोग ने इस बात पर बोल दिया है कि विद्यालय तथा महाविद्यालय स्तर पर जो शिक्षा का निर्देशन है उसका माध्यम राजकीय भाषा होनी चाहिए और इसके साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय ज़रूरतों को ध्यान में रखते हुए अंग्रेजी भाषा को भी विद्यालय से ही बढ़ावा देनी चाहिए। फर्स्ट प्राथमिकता दिया गया है हमारा राजकीय भाषा का और आगे हमें अंग्रेजी भाषा को भी ज़रूरत पड़ती है राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय ज़रूरतों को ध्यान में रखते हुए इस विद्यालय स्तर से ही अंग्रेजी भाषा को भी बढ़ावा मिलनी चाहिए। आयोग ने इस बात पर बल दिया है। आगे उन्होंने बताया है कि भाषा का अध्ययन, भाषा का अध्ययन किस प्रकार से होना चाहिए? तो आयोग ने, आयोग के अनुसार त्रिभाषा सूत्र लागू करना चाहिए जो निम्नलिखित है। त्रिभाषा सूत्र कौन सा है? देखिए, पर इसमें से पहला जो भाषा आता है वो आता है हमारा मातृ या मातृभाषा या क्षेत्रीय भाषा, दूसरा केंद्र की सहकारी भाषा और तीसरा आता है आधुनिक भारतीय यूरोपीय भाषा। तो त्रिभाषा सूत्र में यही तीन प्रकार की भाषा आते हैं और इसे सम्मिलित करनी चाहिए। ठीक है, तो यही थे हमारे भारतीय शिक्षा आयोग 1964 की कुछ महत्वपूर्ण बातें जिसमें सिफारिशें को हम लोगों ने जाना, निवेदन को जाना और ये क्या है, कब इसका गठन हुआ, इस इसके अध्यक्ष कौन थे, सचिव कौन थे, इसमें कितने सदस्य थे, इन सारे लोग, इन सारे चीज़ों को हम लोगों ने इस वीडियो के माध्यम से बहुत ही अच्छे ढंग से जाना है। मैं उम्मीद करूंगा कि यह जो टॉपिक है आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसी तरह के और भी टॉपिक वीडियो देखने के लिए आप जो है RKR STUDY CTET point YouTube, YouTube channel के साथ बने रहिएगा। आज की इस Video में बस इतना ही था, फिर मिलते हैं अगले Video में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए हमारे channel RKR STUDY CTET point को। धन्यवाद।